इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को श्रवन करने के लिए महाराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिस्यल यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकोन को अवस्य दबा दें तो गरुण जी महाराज पढ़ारे कोई श्रीमान आए तो स्वागत करना परंपरा है श्रीमान लोग आते ही असमय में हैं श्रीमान लोग सूते हैं समय हमारा है हम जब गए तभी वेलकम कता प्रारंब हो गई मंगला चरण करके भूमिकाद गा रहेते बुसुद्डी वावा बुसुद्डी रमान में वरणन है पहुच गए पहुचे देखे राजा सहावाए तो स्वागत करना तो सबवावे स्मरण किये उजन किये हाथ जोड़े एनाथ आपके आने से मैं धन्य धन्य हुआ आग्या करिये मैं क्या कर दो तो गरुण जी बोले आप मेरे आने से धन्य नहीं हुए आप पहले से ही धन्य हैं आप स्वनाम धन्य हैं क्यों आपकी प्रसंसा बोले बावा ने किये अरे नहीं महाराथ पिर भी आज्या करिये मैं क्या सेवा करूं आहां गरुण जी की वाणी बड़ी मद्व है भोले सोनव ताहत जेहि कारन आयं क्यों सोसमा दरश प्राव पाव पाव देखि परम पावन तव आश्कमूं गयवूं हो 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 संशय ना है थेतात जिस कारण से मैं आया था वो कारण तो समाप्त हो गया कैसे आपके दर्शन करके और आपका दर्शन तो भया ही भया आपके पवित्र आश्रम का दर्शन करके हमारे मोह संशय समंदी सारे परशन समन को प्राप्त हो गया हमारा प्रशन समाप्त हो गया कैसे आश्रम का दर्शन करके है आपका दर्शन करके है देखिए अपने से बहुत समझदार व्यक्ति वैठा हो ना तो कोई भी वक्ता हो कथा कहना थोड़ा कठीन हो जाता है थोड़ा कठीन हो जाता है कई लोगों के तो पसीने छूड़ जाते हैं बड़ा मुश्किल है बहले वह साहज हो लेकिन कठीन है आपको वह कोई घलती नहीं है वह हो ही जाता है इस शरीर का सभाव है तो वसंडी बाबा ने प्रयास किया कि चले जाते तो मैं थोड़ा रिल गिरुण जी जाने को तयार नहीं क्यों शिव जी ने कहा था जा करके राम कठा सुनिएगा तब ही हो गोई सब संसे भंगा जब बहु काल करिये सकते हैं अब उसंडी जी परिशान कि जाते तुम्हें अपने आनंद में कठा गाता गरुण जी बोले नहीं प्रश्न तो समा आप तो हो गया अब आप कठा सुनाईए देखिए क्या पंक्ती है अब श्री राम कठाये किपावरी सता सुपेद थुद मुझे नसामनी सता सुपेद थुद मुझे नसामनी साबर ताब थुद मुझे नसामनी साबर ताब थुद मुझे नसामनी बार एंठान सुनाम रभतो इश्न सकत्रिविट क्どもणी साबर बार एंठान साब्र थुद मुझे नसामनी साब्धार थुद मुझे नसामनी गरुण जी की भाषा बदल गई गरुण जी की भाषा बदल गई स्रभाशित कहता है पक्षिराम का पचाण डाला पचुराम चाण डाला कुप्पुरा कववा का जनम अतिसे सगणो पासना की कारण से प्राप्त हो गया अतिसे सगणो पासना में निश्टा का परिणाम सठ सपच्छ तवर्दय विशाला सपदी हो पक्षि चंडाला जाओ लेओ सपच्छ क्या सगणो उपासना की जो भक्ति है उसके प्रती बुसुर्दे जिद्वड़ता दिखाए लोमत जी निशाब दे दिया अब फल तो उसका मिलेगा ही जो था ओबढ़ गया गरुन जी ऐसे पक्षी स्रेश्ट कुगा महराच की बार बार विंती करते हैं अब बार विन वाओ प्रभु तुम्भ वाग अराग की बिलती कि अब बड़ा कठिन काम है चलिए कठा भी हो गई कि नव दिन कठा हो गई कि अभू सुठी वावरे का महराच पढ़ारो तो लेना अवी तो कठा सुनकर के और परश्ण खड़े हो गए तो पूछो माहराच परश्ट भूचे उसका उत्तर आया वोले माहराच समधार हो गया तो पढ़ारो ना और प्रश्ण आ गया क्या तो आप कभी सुनेगे ये कठा है कठा केवल सुनिये सोचिये नहीं विचारिये नहीं कर्णमा से कठा सुनिये बस कि एक जगा अखंड रमाइड हो रहा था कि में जा रहा था वांस ऐसे रुख गया प्रडाम किया तो मैंने घर के मालिक का उन्हें पुछा मालिक आये तो मैंने का आई आप अखंड रमाइड क्यों करा रहे हैं अब सोई व्या है तो थोड़ा कुछ भजन हो जाए आप भी बैठते हैं तो यहां हम भी थोड़ा पढ़ते हैं लेकिन लोग सब को बोल दिया है सब लोग पढ़ते हैं इतनी सहजावस्था है कि जो कोई अनुष्ठान नहीं कर पाता है इस कल्यूग में ओ अखंड रमायन कराके ही बड़ी वाली यग्य कर लेता है यह है राब करता है वो कुछ बता रही कुछ पता नहीं है रोण पंडी जी को बलावे गवनाहूती डारे बड़ा भी दिये यह है रामचरित्मानस घर घर गांउ गांउ कोई मौसोम आ जाता है उसमें अखंड रमेंड चलते ही रहते हुँ गुर्प पविश कराना है तो अखंड रमेंड करेलू उसमें जो बड़े बाबूलो होते हैं वह हम लोगों को बुला लेते हैं वहाराज कथे हो जाए मकान बनाए चलो भई हो गए तो एक दिन दो दिन तिन दिन इतनी सहजा हवस्था और मस्तिश्क में इस बात को गंभीरता से बिठाई है जो बेटते ही मैंने निविदन किया आप से कि सत्युक त्रेता द्वापर से वरतमान कलियुक सबसे स्रेश्ट है क्यों है जितनी भक्ति का प्रवाह आज प्रवाहमान है उतना किसी युग में ऐसा रहा नहीं आप या तो पुरान उठा कर देखिए या किसे सुबर्ती का दर्शन करिए तर जगह रिश्यों ने एक बात कही है ये दर्म है इसको करो आज कोई धर्म करने को नहीं कहता है जो करने वाला है वो स्वयम करता है धर्म सद्धान्त को सभी रिश्यों ने बहुत कठोरता से पालन करने को कहा है आज का वेक्ति जितना जानता है मानता है उतना पालन करता है और सुखी है हमारे जीवन में हमारे जीवन में जितना सत्य धर्म परमारत रहेगा उतना हम सुखी रहें ये बड़ा बाबु भी मानता है रिक्षे वाला भाई भी मानता है अधर्म करते हुए कोई सुखी नहीं रह सकता दर्म पर चलने वाला ही सुखी रहता है दर्म का मार्ग सुख का मार्ग है अधर्म के पत पर चलकर किसी ने जगत की सामगरी इकत्रित भले ही कर ली, सुख नहीं मिलेगा सुख का समन सामान से नहीं है, हमारे मन से है, हमारे उर्दय से है, हमारे विहार से है बहुत सामक्री कत्रित हो और हम्मन से सुखी नहों प्रसन्न नहों वेर्थर अयुद्या का राज सिंभासन मा कई कई ने भरत जी के लिए मागा भरत जी सुखी भई क्या है कहते हैं देखे बेनु रगुनात पद जीके जरनीन जाएगा सुख कहां है श्री रगुनात जी के चरण में तो सुखधाम रामयस शुख कहां है धर्म चरण में लगवान धर्म की स्वरूप है सुख कहां है सत्य के दर्शन में हम अपनी अपनी परिभाशाएं मित्रों माताओं भेले ही दिश्चित कर लेंगे पर हल्तु सुख वही है जो साश्वत है सुख वही है जो हमको सुखी रखे न देखिए न बच्चों का खेल सुख है युवानी का विशय सुख है वरदावस्था का सत्संग सुख है लेकिन किसी को पता है गया बच्चे खेलने तो युवानी डिस्टर्ब होती है युवानी अपनी रंग में है तो बुढ़ापा डिस्टर्ब होती है बुढ़ापा सत्संग में नहीं गतीकी तो युवानी डिस्टर्ब होती है क्या बेमतलब का टेंसन पाले रहते हैं सत्संग करिए अवेदी अभ्यास नहीं है युवावस्था में तो बुढ़ापा में सत्संग बनता नहीं है युवानी में इसको बना लिया जाए बच्पन में कर लिया जाए तभी बिर्दावस्था सत्संग में जाती है बही तो नहीं, नहीं, सत्संग पर प्रवचन सरल है, सत्संग करना सरल नहीं बेल आईकोन को अवस्य दबा दें